Uday India, Uday India.
नमस्कार, uday india के मंच पर आपका अभिनंदन करती हूँ। मैं हूँ श्यामा शर्मा नाग। दोस्तों, विषय बहुत ही गंभीर है और आज के परिप्रेक्ष्य में सार्थक और संगत भी। भारतीय राजनीति बनाम नैतिक दिवालियापन। अपने विचारों को व्यक्त करने से पूर्व मैं भारतीय राजनीति की महान शख्सियत श्री अटल बिहारी वाजपेयी के कथन को दोहराना चाहूंगी। सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, देश का लोकतंत्र रहना चाहिए। और इसी लोकतंत्र की ये खूबी है कि यहाँ आज विभिन्न धर्मों, जातियों, समुदायों के लोग रहते हैं। जिस प्रकार रंग बिरंगे फूलों का गुलदस्ता आकर्षण का केंद्र होता है, उसी प्रकार भारतीय लोकतंत्र की भी यही खूबसूरती है कि भिन्न-भिन्न धर्मों, जातियों, पंथों के लोग आजादी के उपरांत मिलजुल कर रह रहे हैं और देश को प्रगति पथ की ओर अग्रसर भी कर रहे हैं। भारत विश्व का बड़ा लोकतांत्रिक देश है। हमें गर्व है अपने संविधान पर, हमें गर्व है अपनी लोकतांत्रिक परंपराओं पर, और इसी संविधान ने हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी दी है। परंतु क्या इस आज़ादी को हमने किसी के चरित्र-हनन का माध्यम नहीं बना दिया है? क्या हम इस अभिव्यक्ति की आज़ादी का दुरुपयोग नहीं कर रहे हैं? क्या हम शब्दों की गरिमा को भूल गए हैं? क्या हम तर्क-वितर्क के स्थान पर कुतर्क का सहारा लेने लगे हैं? भारत के राजनेताओं के सामने ये यक्ष प्रश्न है। वे ये कैसे भूल रहे हैं कि देश का युवा, देश का भविष्य उनकी हर हरकत को बड़ी सूक्ष्मता से अवलोकित कर रहा है। प्रत्येक क्षेत्र में मर्यादाओं का विघटन हो रहा है। कवि धर्मवीर भारती के शब्दों में, मर्यादा मत तोड़ो, तोड़ी हुई मर्यादा कुचले हुए अजगर सी गुंजलिका में कौरव वंश को लपेटकर सूखी लकड़ी सी तोड़ डालेगी। इस जहरीले वातावरण को आत्मसात करता आज का युवा जब देश का कर्णधार बनेगा, तब आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि जिस देश को वह किस दिशा की ओर ले जा रहा है, और तब आप उसे किसी भी प्रकार से प्रश्नों के कटघरे में खड़ा नहीं कर सकते। आज देश का वातावरण इतना विषाक्त हो चुका है, इतना जहरीला हो चुका है कि आम आदमी सामान्य हो ही नहीं पा रहा है।
यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता वाली नारी बलात्कार की शिकार, शारीरिक हिंसा की शिकार, पढ़ा लिखा बेरोजगार अपराध की दुनिया में बेखौफ प्रवेश कर रहा है। वोट बनाम नोट की राजनीति में बढ़ोतरी हो रही है और धर्म और जाति के नाम पर राजनीति हो, हो रही है। संसद में गांधी जी की तस्वीर के नीचे भ्रष्टाचार का वह घिनौना रूप देखने को मिलता है जिसे देख भारतीय संस्कृति शर्मसार हो जाए। यह है मेरा भारत महान, जिसे पहले मुगलों ने लूटा, फिर अंग्रेजों ने लूटा और अब अब तो कहते हुए भी शर्म आती है कि अपने ही लूट रहे हैं। ईमान कब बचा है, नियति तो बहुत स्पष्ट है। ईमान कब बचा है, नियति तो बहुत स्पष्ट है। शिकायत किससे करें जब पूरा तंत्र ही भ्रष्ट है। आजादी के 75 सालों के बाद भी भारत विकसित देशों की श्रेणी में क्यों नहीं आ पा रहा है? हम मन से सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा क्यों नहीं कह पा रहे हैं? कारण स्पष्ट है। जिस देश में चोर चोर मौसेरे भाई हों, जहां अंधा रेवड़ियां तो बांटता है लेकिन अपनों को ही देता है, जहां चोर चोरी से तो जाए पर हेरा फेरी से ना जाए, ऐसे देश का तो भगवान ही मालिक है। श्रवण कुमार के देश में हम अपने माता पिता को वृद्धाश्रम के हवाले कर देते हैं। आज हर नेता भ्रष्ट है, चपरासी से लेकर पदाधिकारी तक रिश्वतखोर है, युवा नशे में धुत है, पेपर लीक होते हैं, डिग्रियां बिकती हैं, न्याय व्यवस्था चरमरा रही है, बलात्कारी खूनी चौदह वर्ष के बाद जेल से छूट रहे हैं, गरीब फुटपाथ पर सोने के लिए मजबूर है, देह अंगों का व्यापार होता है, मानवता को ताक पर रखकर स्वार्थ सिद्धि की जाती है और धर्म के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में, सोशल मीडिया के क्षेत्र में, सोशल नेटवर्किंग साइट्स के क्षेत्र में अनाप शनाप और अभद्र वक्तव्य दिए जा रहे हैं। मर्यादा की सारी हदों को पार किया जाता है। स्मरण रहे, मर्यादाएं जब टूटती हैं तो मानवता का सर्वनाश निश्चित है। कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन समय सीमा का ध्यान रखते हुए एक कवि की पंक्तियों को यहां दोहराना चाहूंगी। इन बंद कमरों में मेरी सांस घुटती है, इन बंद कमरों में मेरी सांस घुटती है, खिड़कियां खोलता हूं तो जहरीली हवा आती है। धन्यवाद।